नमस्कार जन सरुकार मंच द्वारा शुरू की गई एवबी लाइव श्रंखला में जिसका नाम है आपकी मेरी बात उसमें आज आप से मुखातिब होंगे हमारे जिले के बहुत प्रतिश्टित किसान नेता मुहम्मद जाकिर साथ जो कि वर्तमान में नहीं आगे सदियों में भी एक इत्यास में पढ़ा जाएगा कि टौक में जि टौक जिले में पानी की मांग को लेकर किसानों ने अंदुलन किया और उसमें प्रशाशनिक इस तर पर फाइरिंग की गई जिसमें पांच लोग मारे गई एक गर्वती महिला मुझा भी थी बहुत दुखत रुर्फणाख समय था जो उनके साइन भाई उनके σεले और उसका दर्द जाकिर सौब आस तक भोग रहे तो मैं जाकिर साब से अघरय करूंगा यंए शौत जो देख रहे हैं उनका आभार करता ओंकि जाकिर सौब आज अब नास्किर बाते हो होंगे तो अलग अलग फैकुली में आपका जो व्यक्तित्व है हम चाहेंगे कि और जादा दूर तक तरह करें, लोग आपको पैचाने, आपकी सोच को जाने, तो जागिर साब आप थोड़ा सा ये बताए कि आप तो शुरुवात में क्या आप सीधे ही किसान जमीन पर आ गए या इस से पहले भी कुछ आपका था और फिर आप अपनी जमीनों को संभलने के लिए इस फिल्ड में आई, क्या था एक्चुली? मैं अश्यक सखसेना जी, पहली बात तो यह है कि मैं आपका बहुत शुक्र गजार हूँ, जो आपने जन सरकार मंच, मैं आपके कारिय करम, आपकी मेरी बात में मुझे बुलाया, और अब मेरे मन की बात कहने का एक यह मौका आपने दिया है, मैं मेरा नाम मुझे जाकिर हुसेन, और मैं किसान परिवार से ही हूँ, लेकिन मेरी जो अप्तिदाई तालिम जाए है, एजुकेशन, वो गाओं में ही हुई, जिराना में मैंने चोधी पाच्वे किलास से पास की, ठीक है, और उसके बाद मैं भरता गया, लेकिन यह जो अंदोलन और यह सब जो चीजे थी, दो हजार तीन तक मेरी जिन्दगी में नहीं थी, ठीक है, मैं सोफ्टेर का दो हजार तीन तक मैं सोफ्टेर में था, उननी साल में आईटी हेड, किलोस कर, देवास यूनिट का हे जी, लेकिन जब मैं पूना, बंबे, जिसे हमारे ओफिस है, एरिया ओफिस हैं, महां सोफ्टेर को जो डवलमेंट का काम था, वो भी मेरा था, डिजाइन का काम भी था, सिस्टम भी अनलिस्ट करता था, और A.C.P की भी ट्रेनिंग ली थी, ठीक है, तो आप एक सोच सकते ह के आज के 15-20 साल पेले जो सोफ्ट एर के अंदर हो, उसकी लाइफ स्टाइल क्या होगी, ठीक, और मैं जब पूना बंबे में घुमता था, और जब अपने गाउं जब मैं आता था, ठीक, ग्राम अजिस्परा जहां पर 8-10 मकान हैं, ठीक, तो मुझे हमेशा ये लगता था कि यार हम कहां जी रहे हैं, और हमारे जो घर के पेरेंट्स हैं, पडोसी हैं, गाउं के लोग हैं, ये क्या जिन्दगी जी रहे हैं, ठीक है, तो ये हमेशा मेरे मन को कचोड़ता रहता था, कि वापस से आपको पलट के आना चाहिए, और ऐसा काम करना चाहिए, कि लोग य जाद रहे हैं, और इनकी भी जिन्दगी अच्छी तरीखे से चले, और एक सवाल मेरे हमेशा रहता था दिमाग में, ये जो मैं सर्विस कर रहा हूं, ये मेरे परिवार तक है, मेरा बेंक बेलेंस होगा, और बेंक बेलेंस भी था, मिसेज भी मेरी सर्विस में हैं इसक्त ये इंगलिश की प्रोफेसर है, बच्चा है, जो उसने भी लाव पास किया है, बहुत अच्छी लाइफ, उननीस साल का मेरा जो 2003 तक का सफर जो था, वो इतना अच्छा था, कि मैं आपको मैं बता नहीं सकता, उस चीज़ को दिमाग में लेके पिर मैं 2004 के अंदर, ये सोच सिंदेगी, तो मैं 2004 के अंदर, कोई घटना घटी जीवन में ऐसी है, सोती ही विचा रहा है, ने अपने है, क्यूंके मेरी जो जमीन है, मेरे ग्रांट फादर, मेरे फादर, ये खेती किसानी करते थे, और मेरा जुडाव रहा, मतलब मैं पूना में भी रहा, बंबे में भी रहा, जहां पर भी रहा, हर मैने में अपनी जमीन, अपने परिवार, अपने जो किसान लोग हैं, उन से चुडा रहा है, तो आप जहराना आ गए वापस, वापस से मेरा गाउँ अजिस प्रा है, जिसमें 4-5 घर है, ठीक है, आ गया, और 2003 में, 2004 में में आयता है, 2003 में हमारे चुनावी माहूल था, उसमें वसंद्रा जी जो थी गाउं गाउं में परचार कर रही थी, ठीक है, कि भाई, वीसलपुर का डेम आपका है, हम आपके खेतों को पानी देंगे, तो मुझे यह खुशी थी, क्यूंके एक किसान की जो रिड़ की हड़ी है, किसान का जो जीव अपन है, वो पानी है, तो अपन क्यों न ये नोकरी छोड़ के इस जगे पर आए, पानी अपन को डेम से मिलेगा, और इस खेती को अपन सबारेंगे, तो उस चीज़ को लेकर फिर मैं 2004 के अंदर यहां पर आ गया, वसंद्रा जी की सरकार बनी, चुनाव जीती हूं और सरक बनी, उसके बाद 2005 के अंदर हम लोग जो है, वसंद्रा जी के पास, मतलब सीचाई मंतरी सामर मली के पास गया, और उनको यह बाद दिलाई कि वह 2003 के अंदर मुख्य मंतरी वसंद्रा राजे ने वादा किया था कि आपके शेत्र को विसर बुर्बान का पानी तोड़ी साग में डाल कर और आपके खेतों को में तोड़ी सागर में कैसे डाल लेंगे पाइपलाइन डाल रहे थे वो लोग ने उसका तोड़ी सागर और यह आपका जो विसलपूरे जी इसके बीच में उनको फीडर खोदना था अच्छा फीडर के दो सर्वे हो चुके थे एक 27 किलो मे है एक है 22 किलो मेटर चीक है उस फीडर में 22 किलो मेटर में जो है उसकी डेप्थ जादा है कुछ थोड़ी उची नीची जगे है मतलब 20-25 फीट और 27 किलो मेटर का जो सर्वे है उस फीडर का वो खरीब 8-10 फीट है और उसमें कोई ऐसी आबादी भी नहीं आ रही है उनना क कोई एगरी कल्चर मतलब लेंड है मतलब जहां पर किसान खेती करते हो चीक है तो यह दो सर्वे और वो कोई पाइपलाइन का नहीं है नेचरल फिलो से पाने का है अच्छा लेकिन यह मुद्दा भी जब आया कि मैं जब 2004 में आया था तो मैंने जिराना के अंदर एक मन्डी होते हुए कि उसमें कोई तोल के काटे नहीं लग रहे थे मैं उस चीज को लेकर मेरे जो किसान सातियों सबको लेकर मैं जो हमारे कर्शी मंत्री उस वकर 2003 के चुनाओं के अंदर पर बुलाल सेनी थे उनके पास उनको मैंने किसानों को 20-20 का हमारा जो सातियों का दल था वो गया सोहले में वो उनको अपने घर जा रहे थे सोहले में हमने रोका उनसे बात चीत की और उनको एक एप्लिकेशन दी उनके साइन लिए फिर उन्होंने कुछ हमें रास्ते बताए फिर मैं जेपुर जा के राजशेड में मिला ठीक है और जहां पर सर्चु क्या जो तुलाई हो रही थी बाहर वो 1213 कुंटल थी उस वकट लेवी का भाब 16 कुंटल का फाइदा हुआ तो लोगों को एक वश्वास मेरे में पैदा हुआ एक डेरी को लेके एक लेवी को लेके इस तरीके से फिर उन्होंने मुझे इस बात पर भी जोर दिया कि जाकिर भाई उ अपन इस चीज को आके बढ़ा हैं तो फिर हम परपुलाल जी सेनी जो सीचाई मंतरी थे उनसे मिले एक जून दो हजार पांच को फिर पांच जून दो हजार पांच को फिर तेरह जून को हमने ये दिया था ग्यापन के अंदर कि अगर तेरह जून को अगर आप नहीं आए ये तेरह जून तक हमारी बात का कोई सोलुशन नहीं निकला तो हम सोहला जाकर रोड को ब्लॉक करेंगे जाम लगाएंगे और जिराना से सोहला की दूरी 22 किलो मेटर है सोहला इसलिए हमने चुना के 22 की दूरी है इस बीच में गाओं के लोग जब एक रेले के रूप में चलेंगे प estoy к यृ चार गंटे तो लगी जाएंगे ठीक, लेकिन इस तरीके की कोई बात नहीं हुई, पर शासन भी चुप, कितना हजार किसान होगा, कम से कम नसेर उस वकद, दस हजार किसान, पीपलू, मालपुरा, टोडा राइसिंग, और कुछ टूप के किसान, ठीक, शामिल थे, क्योंकि सबी की एक मांग थी, कि बीसलपुर बांद का पानी टोड़ी सागर में डाला जाए, इसमें कोई लिफ्ट नहीं है, नेचरल फिलो से आ रहा है पानी, और 40 फिट ये नीचे है, इसका जो टोड़ी सागर का जो सी लेवल है, और बीसलपुर का जो सी लेवल है, वह अभी तक इसकी 15.50 मिटर की बार ये, तो नेचरल फिलो से पानी आ रहा है, और मुख्य मंतरी ने भी वादा किया, हम लोग महां सोहला तक पहुँच गए, और मेले जैसा महौल था, दुकाने बंद हो गई थी, और उसमें जब दुकाने बंद हो गई थी, मैं खुद मिला उन दुकानदारों से, उनको बोल कौन आगे हमारे बीच में, जिसने एक आवाज उठाई, और मेरी आवाज उठाने का मतलब यही था, कि जमीन, एक धरती जिसको पानी के सब जुरत है, उसकी मांग है, कि हमारे खेतों को पानी मिलना चाहिए, इसलिए मैं वहाँ पर इन सब को अखटे करके पहुचा, नहीं नहीं बलकि नेताओं नहीं बताई, जैसे मुक्य मंतरी वसंदर राज जैने, 2003 में हर मंदीर, मस्जिद, हर मिटिंग के अंदर सबा में इस चीज़ को याद दिलाए, तो हम सोच रहे थे कि कोई आएगा, आएगा, लेकिन इस आंदोलन को कुचलने के लिए, यह कोई नेताओं का कोई आंदोलन नहीं था, यह गहर राजने थे कि आंदोलन जिसमें कोई भी, मतलब मैं भी कभी स्टेच पर भी नहीं गया था, फिर उन्होंने हमारे आंदोलन को कुचलने के लिए, खरीग चार बजे, जबके मुश्किल से, चार पांसो यह हजार किसान रह गय पांसों में जो आय थे, वो जा रहे थे, यह जा रहे थे, लेकिन इस आंदोलन को खतम करने के लिए, चार बजे बिना किसी, मतलब माईट के अनौंस किये हुए, कि आप चले जाएए, गोली चलाएंगे, लाटी चार्ज करेंगे, ऐसा कुछ नहीं किया, सीदा फारिंग कर उसमें एक घरवती महिला, हंसा गुजरी जो सोयला की थी, जो दिन भर पलिसवालों को, किसानों को पानी पिला रही थी, मतलब वो भी दूसरी मंजिल पर उसके गोली लगी थी, उसकी मदर की जो है, एक उंगली पर गोली लगी थी, तो उसके उंगली भी कट गई थी, और करीब सो लोग घाय लुए थे, तो सो लोगों को अगर घाय लोगों को उठाने में अगर दो पांच आदमी भी लगें, तो सो दो सो किसान खून से लटपत थे, एक मनजर ऐसा था कि हम कहीं ऐसा तो नहीं कि अंग्रेजों के जमाने में हैं, ये राजनितिक मतलब परजा त संदिये, बिना उन से समवाद किये, इस तरीके से बरबरता फून, तरीके से गोलिये चलाई, तो सत्ता पक्षकाई ऐसा चेहरा अचानक सामने आना, इसके पीचे क्या सोचते हो आप, क्या वो इस आंग्रों को हत्याना चाहते थे, नहीं सर, नहीं सहीर, या आप उनकी पक उसके पांच-छे महने पहले रावला घरसाना का भी बोली चली थी, किसानों का आंदोलन हुआ था, लेकिन वो फिर भी उसमें नेता लोग थे, राजनेतिक आंदोलन था, और उसमें वसंद्रा राजे की, जो कुर्सी है, डग मागा गई थी, यानि कि ये हो गया था, कि अ मुक्य मंत्री वसंद्रा राजे नहीं रहेंगी, तो जो भी हालात रहे हो, जिस भी नेता ने, एड्मिस्टेशन को, पलिस वालों को, जो भी, अधिकारी चाहिए, एसडियम हो चाहिए, एसपी हो, किसी तरीके से, उनको एक, एक और आंदोलन मतला है, इस तरीके से को चलन और जो नेक्स्ट जो रहता है, उमीदवार जिसको ये उमीद थी, कि भाई में मुक्य मंत्री बन सकता हूँ, ये मुझे ऐसा लगता है, कि वो ही एक, नहीं, आपके इस बात से ये बात जाहिर हो रही है, कि वसंद्रा आपके खिलाफ नहीं थी, उस वकत तक नहीं थी, और ऐसा मुख चलाने के बाद, जो दूसरा पक्ष था, जो भी था, वो ही चाहता था कि वसंद्रा इस से ब्लेम हो, उन पर काला दबा लगे, और वो अपनी योजना में कम्याब हो जाए, तो उन्होंने आपको हतियार बनाया, ये बात कब समझ मैं आई आप, ने तो समझ में और घृतिना, ये गटना के बाद, आपको ये समझ कबाई कि वसंद्रा राजे जो हमें कहती रही है, और अचानक ये फेस सामने आया है, प्रशाशन का ये चैरा सामने आया है, तो इस जब गोली चली और जब हम साथ आठ नो बजे अपने गाउं पोचे तब पूरे हालात पर नजर दाले पूरे सुबार से शाम तक के कि दुकाने खुल लहीं थी, कोई तोड़ पोड़ नहीं, कोई आग जनी नहीं, किसी तरीके की फत्तर बाजी नहीं ठीक है, फिर वो सब चीजें, दिमाग में आए कि रावला घरसाना का भी यह है, और उस वकद में नाम नहीं ले सकता है, जो लोग उसकी लाइन में थे, और जो पेपर में उच्छाला हो रहा था, कि वही इस तरीके से वसंद्रा की, जो है, मुख्य मंतरी की गद्धी जा सकत बसंद्रा तो मेरे खाल से आई थी विजिट पर, जिन लोगों के साथ ही हाथ से गुजरे थे, जिन परीवारों में, उनसे मिलने भी आई थी, और कुछ मुआज़ा भी दिया गया, नहीं उन्होंने गाउन जिराने आई थी, लेकिन उस वकद क्या है, जिस गाउन के अंद वो कहना पाएं, और एक शोर सा मच गया, और फिर भी उन्होंने आश्वासन दिया कि मैं तुमारे जखमों को हैं मैं भरूंगी, लेकिन वो जखम जखम आज तक हैं, और उसको पूरा नहीं कर पाएं, जाकिर सब आपकी बात में मुझे थोड़ा सा विरोधा वास यह लग अजय था, नहीं बाद में तो मेरे अगेंस में हुई थी, नहीं नहीं, महा तक की बाद, एक एक स्केज पचाओ, नहीं, मुझे ऐसा नहीं, आपके मन में भी कहीं, वसुन्दरा जी के व्यक्ति के दोरप सो उनके आचरण के पती आपको कोई शिकायत नहीं थी, नहीं शिक दे दिये गए के भई ये जाकिर को ने ये आएसाई आए का मुझे एजेंट डिकलियर कर दिया, मेरे पीछे पुलिस लगा दी, ठीक है, CID रिपोर्ट थी हैं, CID रिपोर्ट जो है, यहां से CID वाले मेरे देवास, वहां तक गए, उन्होंने सारी इंक्वाईरी करी, ठीक और उसके बीच में, नहीं तो क्या आप ऐसा मान सकते हैं कि प्रेशाजिशन हाई लेव, शीर से नेत्रत तो अगर ना चाहें, या कुछ कंट्रोल करना चाहें, हालात पर, उसके बावजूद भी जो उनका विरोधी खेमा है, वो इतना पावर्फुल हो गया कि CID रिपोर् आपके खिलाब सबूर जुटाना, फिर आपको उस टूल डाउन कर देना, जहां तक मुझे दिहान है, अरेस्टिंग की स्थिती, तो ये सब कैसे मान रहे हो आप, उनको क्लियर चीट कैसे दे रहे हो, नहीं नहीं, अभी तक जब तक यह आई, उस वकत तक की बात जो हमारे जो अंदोलन है, उसमें जो बड़े-बड़े नेता थे, जाट नेता थे, घूजर नेता थे, मेना नेता थे, उन सब ने जो हमारे आसपास के जुगाओं के लोग थे, उन सब को तोरने ही कोशिश की, फिर उनकी भी अपनी मिटिएं होती होंगी, एक लड़का कहां से आग जाता, इस थोड़े जगड़े-उगड़े के बाद, चलो पांच आदमी उसके बाब जूद भी, अगर वसंद्रा ये स्टेंड लेते ही, ओके बात जनाईन है भाई, हो गया उसको तो नहीं ठीक किया सकता है, जो मर गया उसे जंदा नहीं किया सकता है, लेकिन पानी डाला जा सकता है, तो दो हजार पांस तक मरेका से जग वसंद्रा जी रही है, या दो यारा, आठ तक रही है, तो काफिर नम्मक पे लेता है, अब हम डायरेक्ट तो उनके पास बेटे नहीं, ठीक है, लेकिन हमारे यहां के महाविड जी भी थे, मुक्खे सचे तक, परभुलाल स करशी मंतरी भी थे, मालपरा से जीतराम जी थे, वो यह चाहती थी, कहना, क्या आप भी तो कुछ बोलो, इन्होंने हमेशा इस चीज़ को नजर अंदास किया, कि विसल पुर्बान का पानी टोली सागर में डाला जा, और आखिर तक वो मना करते रहे, और उन्होंने कोई इ नहीं था क्या, उनका वोट बेंग तो यही था कि भई, जिस शेतरी भी आप लड़ रहे हैं, महां का वोट बेंग क्या जीतराम के वरुद्ध था, नहीं, उसमें यह था कि यह जो जाकिर है, यह किसी की बात नहीं सुनेगा, और यह कांग्रेस के खेमे में जाएगा, वहाँ पर उन्हें हमारे जिराने में विजिट किया, वो मेरे गाउं के पास भी रुकी, लेकिन मौसम खराब था, और उन्होंने यह कहा था कि यह जो जाकिर है, इसके पिचाब क्यूं पढ़े हैं, और इन किसानों को क्यूं परेशान कर रहे हैं, तो इनको यह था कि यह परेश में चला जाए जाए, ठीक है, क्यूंकि बिएंगे मुस्लिम, मतला मुस्लिम होने के नादे, हर आदमी को यह सोचा जाता है, यह पहलू हो सकता है, कि यह जो है, वो कांगरेश ही है, और यह कांगरेश का यह उक्सायवा है, क्यूंकि जब आंदोनन हुआ, और गोलि पारिलाल जी उसका जिन्दा थे, जक्या जी थी, चंदरभान जी थे, राम विलाज जी थे, सभी कांगरेश ही नहीं ता, हमसे जादा धरने परदेशन में लगे होते, कि भाई विसल पुर्बान का पानी किसानों को देना चाहिए, और किसानों पर गोली नहीं चलाना चाह मैं अपनी सोच से बता रहा हूँ, 2008 का चुनाव जो है, हमारे जो मुक्य मंतरी, शिरिय अशोग जी गेलोध है, पूरे राइस्तान में, इसी बात को बता रहते रहे, 13 जून 2005, 100 लगोली कांट, 5 किसानों के हत्या, बी जे पी जो है, अपने परजा तंतर के हिसाब से काम न लेकिन अब या तो हमारी बदनसीबी समझिए, किस जिले की और किसानों की, के हमारे गियलो साब की भी सरकार बनी, कांगरेस की सरकार आई, फिर आश्वासन दिया गया, कि बोह हम पानी डालेंगे, सारी चीज़ों होई, फिर लोगों ने कांगरेस की सरकार बनवाई, और नतीज़े ये रहा कि फिरो बाद गोल मौल हो गई और हमारा जो साड़े पांच साल का जो धरना था पटेल सरकिल पे जो टोंक जिला मुख्याले के सामने चल आता है मेरे काल से पांच साल धरना चलना मेरे काल से एक विश्व रिकॉर्ड हो सकता है गेर राजनेतिक तो हो सकता है गेर राजनेतिक जो है चला मुझे जेल में डाल दिया गया और उस धरने को घटा दिया गया और अभी भी जो हमारे यहाँ से उप मुक्य मंत्री अब तो नहीं रहे सेचीन जी पाइलेट साब इन्होंने भी हमारी जो ग्यारा तेहसिलें जो टोल्डी सागर और विसल बुर बांद के पानी से जुड़ी हुई है इन्होंने हर गाओं में जार के हर मिटिंग में यह का आपकी समस्या मुझे मालूम है आप कुछ मत बोलो मैं चुनाव जीतते ही आपके टोली सागर में विसल बुर बांद का पानी डालूगा लेकिन अब यह दो साल निकलने को हैं कोई बात नहीं हुई और आज भी किसान तो संपर्ट तो यह है कि यह आभी परजात तंत्र नहीं है सर अभी जो तंत्र चला है यह परजात तंत्र नहीं चला यह पार्टी तंत्र चला है इसमें पार्टी के 20-25 लोग हैं जो उनकी जीवजुरी कर लेते हैं उनको माला पेना देते हैं उनके आगे पीछे रहते हैं आम किसान शहीद हुए थे कौन महीला थी चीक नहीं हुआ बार अभी पांच-छे लोग पार्टी गया तो इनको नेताओं को समाल लो और आप राजनेती में आजाओ अभी वो जनता से जुड़े वो लोग जो हैं क्या आपको किसी पक्स से बुलावा आया कि जोइन अस कि ऐसी वो कोई गटना आई है जीवन में सर जब आंदोलन चला था उसके एक दो साल तक तो आई थी अच्छा कि आप हमारे ने साथ रहें कौन से पक्स से आई थी ने में पक्स का नाम ने लेना चाहता अच्छा ठीक है और आप हमारे साथ जुड़े रहें और आप अंदोलन में आगे रहें और हम साथ में आप हमारे पक्ड़े तो मेरा ये कहना था कि भाई ये है आंदोलन जो है गेर राजनेतिक आंदोलन है इसमें मेरे साथ मकपा भी है राखपा भी है बस्पा भी है बीजेपी भी है कांग्रेश भी है मैं किसी एक दल को पक्ड़ूंगा नहीं जब तक मेरे बिश्वत पुर्बान के पानी की मांग जो टोड़ी सागर में डलने की यह फूरी नहीं होती तो क्या एक भ्रह्म रहा कि जब आपने अपना पक्षिर रख दिया कि मैं राजनिती करना नहीं चाहता आप्विशन की किसान के दर्द को आपके सामने लिखाया उसका सॉल्यशन चाहता हूं तो क्या वह आपके कहने से संतुष्ट रह कि क्या अपकी आपका जो भी ग्रेवि बिल्कुल इसमें कोई शक्वाली बात नहीं है ऐसा था बिल्कुल बिल्कुल ऐसा कब मैसूस हुआ है क्यूंके 2008 के चुनाओ के बाद में ठीक है मुक्खे मंत्री हमारे आधरनी आशोगेलो साथ बने उन्होंने मुझसे करीब उनके ड्राइंग रूम में रात के नो बजे भ परिस्तिति वर्ष यह सब चीजें पोसिबल आज तक नहीं हो पारी है ठीक है वर्तवान में क्या सोच है आपका अब पीड़ा तो भाकी महाई है क्योंकि अपना जो यह डैम है यह साल तो भरता नहीं है और बात यहां आके ही सिमेट दी गई अब तक कि और फ्लो होगा तो लिफ्ट कर देंगे पानी को बान तो तीन साल में एक बार फ्लो होता है नई सर मेरा क्या है कि मैंने मोकरी छोड़ी है मेरे परिवार को छोड़ा मेरा परिवार अभी देवास में है ठीक है मेरे भीवच्चे और ऐसे सोफ्ट फिल्ड को छोड़के मैं एक हार्ट फिल्ड म हमारी बदनसीबी है कि जो भी इस जिले के अंदर टॉक के जिले के अंदर जो भी एमेले बनें एंपी बनें ठीक है है ना उन्होंने इस टॉक के दर्द को नहीं जाना है मैंने आज के चाह evil 45 साल वाला जो टॉक है उसको में वापस से देखना चाहते हूं आप पीछे जाना चाहते हां आजा कि की आशिए के माम BARATA करें पंजाब की बात करते हैं हर्याना की बात करते है chỉे हमारा टोक जिला भी वैसा ही था था आज के 40-45 साल पहले आप यह कहना चाहते हैं कि बिसर फुर बांग से पहले की स्थिति ऐसी थी बांग बनने के बाद यह स्थिति आगी बांग बनने के बाद तो बहुत तोंग जो है बिल्कुल ऐसा हो गया हट्डियों जैसा जैसे मास उतर जाता है ना कंका ले जा गए यह तो बने हैं लाइफ के नाल में के लाइट के नाल में राइट के नाल में आप सुनी है सहीज में कि मैं जो सपना देख रहा हूं जो 45 साल पहले है ठीक है तोंग बड़े कोई से वीर गुड्स अमर्ट ट्रांसपोर्ट कंपनी में कम से 40-50 ट्रक दिल्ली को सबजी के और जो खर्बुजे तर्बुज रवाना होते थे वो जाते थे लोगों के कोई में पानी था ठीक के रहे पेदा अच्छी होती थी और जहां पर ये आपका दूद वगएरा ये जेपूर तक सपता ही होता था ठीक है आज की डेट में हो सब ये बिसलपू डेम बनने से थोड़ा सा एरिया वाका सीचित कर दिया इसको सूगा कर दिया अब मैं ही चाहता हूँ के डेम बने अभी मैं हमीशा जी से भी मिलकर आया था दो साल पेले ठीक है और उनसे मैंने ये बात रखी थी कि अगर आप हमारे एरियो को सो करोड का खर्चा है 22 किलो मिटर का फिडर है 27 किलो सब्सक्राइब करने के गारंटी हम लोगों की क्योंकि पेले भी हम दिया करते थे इस चीज को तो मेरी शकल देख रहे थे लेकिन उनने ही कहा कि मैं वसंद्राजी से बात करूँ और इसके बात यह नहीं हो पाई अब आप देख लीजे कि यह टोंक के अंदर सोचने की बात है और मैं दर्शक गण जो भी मतलब इस बात को देख रहे हैं और जो यह लाइफ जो चला इसको सोच रहे हैं एक सोचने की बात है आप भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए यह नहीं कि आज इंटर्वी देखा और अपने जीवन में नहीं आप कुछ चीजों को मेरी तरफ से म आप अपने लिए मत जीओ कुछ अपने देश के लिए अपने जिले के लिए अपने परोसियों के लिए भी जीओ अच्छी बात तो मैं यह कहना चाहता हूं कि आद यह सोचने का विश्यस हरा कि टोंक मिधां टोंक जिले से पांच एमेले चुनकर जाया करते थे आद चार मेले रह गए कोई बता सकता है कि इसकी वज़े क्या है क्योंकि जो गाओं का जो आदमी था आज जमीने कम हो चुकी है मेरे जैसे ग्रांट फादर के पास डेवर सो भीगा जमीन थी मेरे फादर के पास 75 भीगा जमीन तो हर बार कम हो रही है अभी मेरे पास 15-16 भीगा जमी वो भी सुकी तो फिर मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं मेरे बच्चे और मेरे बच्ची जो हैं जीन्स और टी-शिर्ट में जा रहे हैं आठ वी तक आपने कंपलसरी कर दिया उनको पास करना उन्होंने वो सब आदते अपनी शेहर की तरह डाली फिर वो गाओं में आते हैं तो उनको कुछ मिलता नहीं है तो किस तरीखे से जीएंगे तो सारा जो गरीब आदमी था जो भी रोजगार की तलाश में वो सब बड़े शेहरों में माइग्रेट होगे तो यहां पर तोटल पॉपॉलेशन जो है राजस्तान की है उसमें अगर हम 200 सीटों को डिवाइट करेंगे तो परह में ले जो पॉपॉलेशन आती है उसमें हम कम हो गए और हमारी चार सीटे रह गए बदनसीवी यह भी रही है जले की और यह जो नेता नको शाप ही लगना चाहिए जनता का जो धोका दे के इनको गुम्रा करके ट्रेंड चलती थी सक्सेना साथ जहां इस पूरे इंडिया के अंदर जहां मिटर गेज थी नेताओं ने कोशिश करके मिटर गेज को ब्राड गेज करा दी यहाँ पर ट्रेन को हटवा दिये प्रेन की पट्रियांगों खडवा दिये नदी थी, सो गाओं डूब मे ला दिये और एक बनास नदी को जो पूरी लाल मिर्च से आजके अगर 20 साल पहले देखते तो पूरी लाल मिर्च पिदा होती थी यहां पर और यहां पर एक मिर्च मंडी बनी है जिसके अंदर आज तक एक मिर्ची भी नहीं गई ठीक करें तो वो सारे जो हालात हैं वो उन सब को में वापस मेरा लाने का सौपने हैं आपका सौपने हैं और यह जितने भी जो देखने वाले हैं यह इस बात को सपोर्ट करें और यह जो नेता लोग हैं, जो stage artist हैं, जो 15-20 जिनका जनाधार ना तो परिवार में हैं, ना परोस में हैं, ना जिले में हैं, जितने भी आप गी जो आते हैं, चाह मुख्य मंत्री हो, चाह मंत्री हो, stage के अलावा इनकी कहीं पर भी कोई पकड़ नहीं है, पेचा नहीं है, च अपना जो मांसिक, जो रहता माइंड सेट, वो चेंज हो जाएगा और वो भीचे भी को दे दिंग, ना के वो इस केंडिडेट को दे रही हैं, जिए, दूसरा पहलो आता है, चलिए माना की पाने की समस्य है, हमारा जिला भी पिछड़ा जिला कहलाता है, और आप तो किसान पढ़े लिखे किसान हैं, जिए, एगर नस इंडस्टी का क्या सबबावना है आपको अपने शेयर में, अपने जिले में ख़त्म हो रही है, नहीं क्या प्रशास सनिंग इस तर्पे, राजनयतिक इस तर्पे, क्या इस तरफ रुजान होना चाहिए, या नहीं होना या इसकी क्या संभावना है इस और आप कुछ कहा है देखिए राजनेति किस तरका तो मैंने बताई दिया कि कोई भी एमेले कोई भी जन परती नहीं दी आज तक इस बात की मांग को लेकर ना तो मुख्य मंतरी के पास गया और परश्चासनिक अधिकारी भी जैसे हमारे जलादीश हैं एस डूए हैं इनकी भी एक जिम्मेदारी बनती है कि अगर लोग अगर उनको ग्यापन दे रहे हैं तो उस मांग को महाँ पर जाके रहे हैं आगे तक पहुँचा है चलिए अब जर्नल कुश्चन करते हैं बात पूरी करने से पहले पीड़ाएं तो उसके दिल में जादा होती है जो पीड़ा महसूस करता है एक पीड़ा और और यह सक्सेना साब अब बोली अभी वीसलफूट डेम बना सो गाउं डूब में आए अब एक इसरदर डेम बनना है इसमें भी तीस गाउं कम से कम डूब में आई है ठीक है अब एक ही नदी में है एक ही जिले में है फिर इस डेम को बनाया जा रहा है जिससे टोक को फाइदा नहीं मादोपूर को है और यह गुमरा कर रहे हैं कोई भी मुझे ये बता दे कि अभी उन्हों ने क्या हवा उड़ा रखिये कि इसर्दा डेम बनने से टोग के कोग का जलिस्तर उपर आएगा जबके इसर्दा डेम जो है टोग की रीश से बहुत नीचे की साइड में और हमेशा जो फ्लो रहता नदी का उसी तरफ जो है पानी का जो है रिचार्ज रहता है उपर के साइड में कुछ नीचे जैसे अपन टोग में बेटे हैं बहीर के अंदर तो बहीर में कुवे चार्ज होंगे लेकिन गलोद उसके जस्ट उपर है मान नहीं जाएगा क्योंकि फ्लो उसका जो है पस्चिम से पूरफ की तरफ है ठीक के रहा है तो ये भी एक टोग के साथ मतला एक जल्म हो रहा है और जहां तक हभी जो ट्रेन का और इसका है मुझे फिर अभी जैसे हमारे सांसद महोदे है सब लोग ट्रेन की बात कर रहे हैं पीड़ाएं तो बहुत सारी हैं जिले को लेगे आप बताएए एक राइस्तान में टोग जिला टोग जिले में भी एक वनस्तली विद्या पीट जो गल्स के एजूकेशन के मामले में इंटरनेशनल कॉलेज है महाँ पर जो है सारी जो मतलब जो निवाई स्टेशन है महाँ कोई एक सुपरफास दो मिनिट रुकने के लिए तयार नहीं चाहे आप जेपुर बॉम्माई ले लो जेपुर इंदो ले लो जेपुर चिन्ने ही ले लो इस तरीखे के जितनी भी सुपरफास ट्रेन है यह ना वहाँ पर दो मिनट यह नेता अपने जो भी सांसद रहे हैं अभी तक यह कुछ नहीं एक भी काम बता दें यहां के सांसद या है मेले पराने कामों को छोड़के कि इन्होंने पिछले दो तीन दश्चकों में यह जिले के लिए काम किया त्रेयर की जो मांग है सवाय महदोपूर से अजमेर की यह मांग 3 ढिर जिले की यह तोक का जो है ट्रेयर की मांग हम भी थे और जो गेलो डाक्षाब भी थे अजमल भी था और हमने भी इसана 1 जान की बात को रखा इस स्टेज के लिए बात कर एक चाहे बड़ा कुआ हो चाहे घंटा करो आम जन को बताया और उपर तक इस माम को रखा के भई हमें जो है निवाई से थोड़ा सा घुमा के ट्रेन को टोक से जोड़ते हो सवाई मादोपर ले जाए क्योंके टोक के अंदर कोई इंडस्टी नहीं है कोई रोजगार नहीं है ट सवाई मादोपर से और जो जो लाली पाप दे रखा जमेर का जिसमें बाइस इस्टेशन है कौन बेटना पसंद करेगा और उसमें टोक के लिए क्या फाइदा है तो मैं तो आपके इस सोशल मीडिया के माद्यम से और अशोक सकसेना जी आपके आपकी मेरी बात के प्रोग् और आपके इस सर्दा अगरे से घुमाते हुए टोक निवाई जाते है और जेपुर को जाना चाहिए इस सम्में में तो ये भी सुनने माया था कि पहले जो वित्त राजमंत्री थे अपने नमोराइट जी मिना साब उन्होंने काफी कुछ प्रयास किये थे ऐसा सुनने माया कुछ वित्तियां सुकरती जारी हुए थी इसके सर्वे के लिए ऐसा कुछ हुआ था सर अगर सभी कुछ हुआ था तो फिर बचा क्या चलिए ठी आज बीजेपी के जैसे हमारे जो एमेले हैं जी वो कहते हैं कि विसल पुर्बान का पानी टोड़ी सागर में डालना कांग्रेस के सरकार से पहले बीजेपी की थी ऑपर भी बीजेपी की सरकार है जबकि सेंटल ग़ورمن्ट तो योजना है नदियों से नदियों को जोड़ने की वो अठैल जी का सबना पूरा करने की बलकुल तो मैं ही कह रहा हूं कि पूरे इंडिया में नदिया जोड़ना को स संबाव बात नहीं कि किस किस को चोड़ें कि बड़ा का लेकिन एट लिज जो राजिस्तान पानी के लिए हमें से अस्तरस्ता रहा है और जहां लोग शहीद हो गए तो हमां क्या सवा सो करोर रुपे जग खर्च निकर सकती शकती बात इच्छा शक्ति कि पैसा वैल्यू नही पाने चाहिए और भी साखर शक्ति करा अग्स नहीं स्कार जो पर suppression को जोड़ा पर С elabor दिये जाए पहले ये में पानी डाल के जो आपका जोड़ पृया डेम जो लोगों के परेश जमीन भी परियाबत है अच्छा उत्पादान हो सकता है जो आए दिन प्याज लसन अद्रग आलू के जो प्यास बढ़ते हैं दूद के जो प्यास बढ़ते हैं शोटे जो आती है ये हमारा एरिया पूरी पूरती कर सकता है और अगर आज हम लोग किसान लो होंगे तो आज जो हमारे एरी के अंदर टोप जिले के अंदर जो भीहार की राह पर चले हम लोग पेले कट्टे का नाम नहीं जानता था यह तो अभी पंद्रह बीज दिन से बजरी का जो है रुकावट हो गई ही है नहीं तो इससे पहले जो बजरी रोग के बावजूद भी सुप्रिम कोट के आउडर के बावजूद भी धड़नले से चल लही थी इवान रोज तो पिलिस पड़ती थी तो माफिया काम कर रहा था और आप समझते हैं जब हमारे जो युवा लोग हैं उनको उन्होंने ग वालियों से टक्रा दिया गया इसमें भी परशासन की ठीले पहले तो उन लोगों को बना लिया नेताओं के इन में परसंटेज शामिल हैं तो इनका कमाई का धंदा यही रह गया है इनको जो जो हमारे MLA MP के जो बजट रहते हैं उसको भी पूरी तरीखे से नहीं लगा पा है नेता वो यहां पर है इसी तरीखे से अपने टोंक जिले के अंदर चलने हैं टोंक के सड़कों के हालत यह है कि आप जिला मुक्याले पे तेसिल मुक्याले से जिला मुक्याले पे आ नहीं सकते आप पीपलू तेसिल ना थिरी से पीपलू तेसिल नहीं जा सकते सर रानोल सकते मुश्किल से बारा किलो मिटर है उसमें दो घंटे लगते हैं सर जाई नहीं सकता कोई लेकिन कोई भी नेता इस बात को फिल्ड में आके देखने को तयार नहीं है और जब तक ये नेता इन बातों को समझेंगे नहीं और मैं तो कि अगरा हम पब्लिक भी इसी की मैंतलब इसको भी समझना चाहिए कि ये जब नेता जो लोग आते हैं तब ये अपने माबाप के तो पेर नहीं चुते हैं उनके पेर चुएंगे उनको माला पेर आएंगे जैसे हो कि ये कारगिर युद जीत के आया कोई बात नहीं आप आपका दर्द ऐसा नहीं कि वेक्तिकत हो ब पेरे गाओं के अंदर 2004 तक एक टीवी नहीं था एक मोटर साइकल नहीं था एक ट्रेक्टर नहीं था और 2004 के बाद मैंने इसके जमीन की परेशानी को समझा पानी किसान की परेशानी को समझा उस वकत आज की 20 साल पहले बारिश भी होती थी तब भी हमारे गाओं अजिस प् पूरे आठ घरों के अंदर तीन सो बोरी सरसों से जादा नहीं, गेहों से जादा नहीं, आज दो अजार चार से मैंने पानी के ओपर काम किया, ये तो जिल्ले लेवल के ओपर तो मैं बात करता ही हूँ, मैंने जगे जगे स्टॉप डेम बनाए, दो अजार चार तक आप आई से लगता है कि बीशलपूर हमारे खेतों के किनारे है, और को का पानी जलिस्तर बढ़ गया, और आज चार से पांच हजार बोरी, सब सो और गेहों की इस ग्राम अजिस प्रा के अंदर पेदा होती है, तो लोगों की माली आलत ठीक हो गई है, कम से कम भी 15 टेक्टर है, मोट हम सब का आभार वेक्ट करते हैं, जो शोता सुधी हमारे साथ जुड़े हैं इस प्रोग्राम में, अपने कमेंड़े हैं,